जय हिंद। कानूनी ज्ञान की इस एपिसोड नंबर फोर में मैं चंदन सिंह आप सभी दर्शकों का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, आज हम लोग समझने का प्रयास करेंगे कि ये विशेष राज्य का दर्जा क्या होता है, विशेष राज्य का दर्जा का आखिर डिमांड इतना ज़्यादा क्यों बढ़ गया है, और अभी हाल ही में Bihar ने भी वापस विशेष राज्य का दर्जा का डिमांड मांगा और केंद्र सरकार ने इसके ऊपर क्या जवाब दिया है। साथ में हम लोग ये भी समझेंगे कि आखिर सरकार विशेष राज्य का दर्जा देना क्यों नहीं चाहती है, कारण क्या है उसके पीछे इसके, और इसके साथ हम लोग ये भी समझेंगे कि कौन-कौन सी सुविधाएं जो है वो विशेष राज्य का दर्जा मिलने पर मिलती है किसी राज्य को। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो सेशन अभी आपको पता है कि बीजेपी के साथ जो है जेडीयू मिलके इन्होंने भी अपनी पार्टी दी है और इसके साथ मिलकर जो है गवर्नमेंट अभी चल रही है, यानी कि अलायंस की गवर्नमेंट चल रही है फिलहाल। जब से इलेक्शन हुआ है, इलेक्शन के बाद अब देख रहे हैं तो इसमें अभी क्या देख रहे हैं कि हर पार्टी जो है अपने अपने राज्य को लेकर डिमांड कर रही है। nitish kumar भी जो है अपने डिमांड को लेकर मोदी जी के पास पहुंचे हुए हैं और इनका डिमांड एक है कि विशेष राज्य का दर्जा मिलना चाहिए Bihar को। तो विशेष राज्य का दर्जा के लिए हर एक स्टेट जो है वो मांग कर रहा है, चाहे वो तेलंगाना हो चाहे वो Bihar हो। तो आखिर विशेष राज्य के दर्जा से क्या-क्या जो है फायदे हैं, इसको समझते हैं। तो देखिए, विशेष राज्य का दर्जा वाले जो ज़्यादातर जो इलाके हैं, जैसे अगर हम Bihar की बात करें, Bihar विशेष राज्य के दर्जा मांग रहा है, कारण क्या है इसके पीछे? कारण है वहाँ पर गरीबी, वहाँ की गरीबी, वहाँ के पिछड़ेपन, वहाँ के जो, वहाँ के जो मजदूर हैं वो लोग बाहर किसी इलाके में जाकर काम करते हैं, किसी शहर में जाकर काम करते हैं, क्योंकि वहाँ डेवलपमेंट सही तरीके से नहीं हुआ। इन सभी कारणों के वजह से, इन सभी चीज़ों के वजह से, यानी कि पॉवर्टी लाइन में सबसे पीछे होने की वजह से Bihar को विशेष राज्य का दर्जा मिलना चाहिए, ऐसी डिमांड जो है वहाँ के लोग कर रहे हैं। इसी के साथ अगर देखा जाए दोस्तों कि पॉवर्टी इंडेक्स के अनुसार अगर देखा जाए तो Bihar इक्यावन पॉइंट नौ परसेंट जो है, बाकी अगर स्टेट को आप देखें, गुजरात 18 परसेंट, राजस्थान उनतीस परसेंट, आंध्रा बारह परसेंट, मणिपुर सत्रह परसेंट, केरला जीरो पॉइंट सेवन परसेंट। इस तरीके से आप देखें, अगर हर स्टेट को अगर, अगर आप आंकेंगे, सबसे ज़्यादा गरीबी जो है किसी राज्य में है तो वो है Bihar है। तो इस Bihar में इतनी ज़्यादा गरीबी होने की वजह से, इतना पिछड़ापन होने की वजह से, ये भी एक कारण बनता है कि Bihar को जो है विशेष राज्य का दर्जा मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए। चलिए अब दूसरी चीज़ है दोस्तों कि विशेष राज्य के दर्जा के दौरान जब मांगा गया तो फिलहाल जो है विशेष राज्य को दर्जा जो है मिलना चाहिए, इस पर जो है कहा गया कि नहीं मिलेगा विशेष राज्य का दर्जा। क्या ये होना चाहिए था? क्या विशेष राज्य का दर्जा मिलना चाहिए?
तो देखिए, अब हम लोग ये समझते हैं कि विशेष राज्य का दर्जा जो है क्या होता है। इसके साथ हम लोग ये भी आज देखेंगे कि कोई भी राज्य, जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि कोई भी राज्य जो है वो विशेष राज्य की दर्जा की मांग क्यों करती है। इसके साथ विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त जब करने पर होता है, करने के मानदंड क्या है, उसके पैमाने क्या हैं, किन जो है राज्यों को विशेष राज्य का दर्जा दिया जा सकता है। इसके साथ हम ये भी आज समझते हैं कि विशेष राज्य का दर्जा मिलने से राज्य को क्या लाभ हो सकते हैं, आखिर राज्य को क्या-क्या लाभ मिलेंगे, ये भी एक सवाल है। इसके साथ हम ये भी देखेंगे कि केंद्र सरकार इसे देने में आनाकानी क्यों करती है, साथ में Bihar को क्यों मिलना चाहिए। तो चलिए इसको देखते हैं। अब गरीबी जो है वो कहीं ना कहीं किसी भी राज्य का एक मुख्य कारण बनती है। अगर वहाँ पे किसी, किसी भी तरीके का डेवलपमेंट अगर बहुत ही स्लो गति में हुआ है, अगर हम Bihar की बात करें या फिर ऐसे किसी राज्य की बात करें जिसे विशेष राज्य का दर्जा मिला है, तो कहीं ना कहीं वहाँ पे डेवलपमेंट जो है वो कम रहा है, वहाँ के लोग जो है काफ़ी ज़्यादा गरीबी से जूझ रहे हों। अगर विशेष राज्य की दर्जा की हम बात करें तो इसमें मुख्य रूप से जो है केंद्र सरकार जो है एक विशेष जो है फंड जो है वो प्रोवाइड करती है राज्य को, यानी कि इसमें राज्यों को अतिरिक्त वित्तीय सहायता प्राप्त की जाती है, वित्तीय सहायता जो है वो दिए जाते हैं। आपने एक जो आपको याद होगा article 370 वाली जो है, article 370 का जो विशेष राज्य का दर्जा है वो अलग है, वो पॉलिटिकल से संबंधित है, लेकिन ये जो विशेष राज्य का दर्जा होता है ये आर्थिक रूप से संबंधित होता है, वित्तीय रूप से संबंधित होता है, जिसमें वित्तीय जो है सहायता दिए जाते हैं। ठीक है, इसके साथ अगर आप देखें जो आपका साल 1969 के अंदर क्या हुआ था, 1969 के अंदर महावीर त्यागी थे, इन्होंने पांचवीं वित्तीय जो है आयोग की सिफारिश की थी और इसमें जो है इसी के अंदर जो है विशेष राज्य का जो है दर्जा देने का प्रावधान शुरू किया गया दोस्तों। तो जब विशेष राज्य का दर्जा जो है ये पांचवी वित्तीय जो है आयोग में स्टार्ट किया गया था, इसके बाद से विशेष राज्य का दर्जा जो है वो प्रोवाइड किया जाने लगा। अब अगर देखें कि विशेष राज्य का दर्जा में मुख्य रूप से क्या चीजें देखी जाती हैं कि पिछड़ा राज्य होना चाहिए, साथ में उसकी भौगोलिक जो है स्थिति खराब होनी चाहिए, उसकी सामाजिक स्थिति खराब होनी चाहिए, उसकी आर्थिक स्थिति खराब होनी चाहिए। जब ये तीनों जो है अगर आ, कह सकते हैं तीनों ही कारण जो है किसी राज्य के अंदर होता है तो उसको विशेष राज्य का दर्जा जो है देने की बात की जाती है। तो अगर देखें, लेकिन अगर संविधान की हम बात करें दोस्तों, तो संविधान में यानी किसी भी हमारे संविधान के अंदर कोई विशेष राज्य का दर्जा देने का कोई प्रावधान नहीं है, कोई ऐसी बातें कहीं लिखी नहीं गई है कि किसी स्टेट को विशेष राज्य का दर्जा इस चीज़ों पर मिल जाने चाहिए। एक मानदंड बनाया गया है कि अगर ऐसा कोई कारण होता है भौगोलिक, सामाजिक या फिर आर्थिक, तो उनको विशेष राज्य का दर्जा दिया जा सकता है। इसी के साथ अगर देखा जाए तेलंगाना और Andhra Pradesh की अगर कहानी बताऊं मैं, तो तेलंगाना जब अलग हुआ जब तेलंगाना आंध्रा से अलग हुआ तो तेलंगाना के पास काफ़ी ज़्यादा गरीबी थी और उस समय ये भौगोलिक रूप से और आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से काफ़ी पिछड़ गए थे, तो इसके लिए तेलंगाना को विशेष राज्य का दर्जा दिया गया था। उसके पहले अगर बात करूं मैं तो विशेष राज्य का दर्जा जो है जम्मू कश्मीर को भी दिया गया था स्टार्टिंग में। तो इस तरीके से अगर आप देखें तो विशेष राज्य का दर्जा जिन जिन स्टेटों को दिया गया है वो कहीं ना कहीं आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से काफ़ी ज़्यादा पिछड़े थे। इसमें ट्विस्ट आता है इस फोर्टीन्थ फाइनेंस कमीशन के रिपोर्ट के अंदर। जब फोर्टीन्थ फाइनेंस कमीशन जब आती है दोस्तों, तो इसमें क्या होता है कि कुछ स्टेट को हटा दिया जाता है विशेष राज्य के दर्जा के लिस्ट से, और कुछ स्टेट जो कि हिली वाले स्टेट थे और कुछ ईस्टर्न स्टेट थे, यानी जो हमारे पूर्वोत्तर स्टेट थे, केवल उन्हीं के पास जो है ये रखा गया, यानी कि उनको विशेष राज्य का दर्जा दिया गया। जिसमें अभी जम्मू कश्मीर है, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, असम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा और मेघालय। बाकी के जो भी स्टेट को मिला हुआ था उसको जो है हटा दिया गया चौदहवें फाइनेंस कमीशन में। अब अगर हम देखते हैं, समझने का प्रयास करते हैं कि क्या-क्या इसके अंदर जो है इंपॉर्टेंट है। अब देखिए दोस्तों, एस सी एस, जिसको जो हम लोग स्पेशल जो है बात करते हैं, S C S, S C S का, एस सी एस कहता क्या है, अगर हम एस सी एस को देखें, ये डिवाइड करता है, क्या डिवाइड करता है, ये ज्योग्राफिकल एस सी एस को ही हम लोग बोलते हैं विशेष राज्य, ठीक है ना, विशेष राज्य, एस सी एस को ही हम लोग बोलते हैं विशेष राज्य। अब इस विशेष राज्य के अंदर देखिए आप, तो ज्योग्राफिकल और सोशल इकोनॉमिक एडवांटेजेस के लिए प्रोवाइड किए जाते हैं। साथ में कॉन्स्टिट्यूशन इस तरह का प्रोविजन नहीं बनाता है, जैसे मैंने आपको बताया। फाइनेंस कमीशन पांचवा में इसको बनाया गया था। सबसे पहला जो स्टेटस दिया गया था वो जम्मू कश्मीर को, आसाम को और नागालैंड को 1969 में दिया गया था विशेष राज्य का दर्जा 1969। जब आपको मैंने बताया कि जब एक कम, जब कमेटी बनी तो उस कमेटी में बनने के बाद गाडगिल कमेटी, इस कमेटी का नाम है, इस कमेटी जब बनने के बाद 1969 के अंदर जम्मू कश्मीर, आसाम और नागालैंड को जो है वो विशेष राज्य का दर्जा सर्वप्रथम प्रोवाइड किया गया। इसके बाद तेलंगाना सबसे नया स्टेट था जिसको जो है विशेष राज्य का दर्जा अब तक दिया गया और इसके बाद चौदहवीं जो फाइनेंस कमीशन बनी उसमें हटा भी दिया गया। अब एस सी एस का बेसिकली अगर आप देखें तो एस सी एस जो है डिफरेंट है Special Status से, मैंने आपको बताया अभी। इसके अलावा देखें आप तो जम्मू कश्मीर जो है वो Special Status करता था, 370 जो है अनुच्छेद के अंदर उसे मिला हुआ था। अब मुख्य रूप से देखें पैरामीटर जो है, जो मैंने भाई पैरामीटर आपको बताया वो गाडगिल फार्मूला के ऊपर डिपेंड है दोस्तों। यानी कि जो मैंने आपको बताया कि सामाजिक, आर्थिक और जो पैरामीटर है वो भौगोलिक पैरामीटर है, ये तीनों ही पैरामीटर जो है ये गाडगिल फार्मूला है इसके ऊपर आधारित है, जिसमें या तो कोई स्टेट जो है जो हिल एरिया में पिछड़ा इलाका हो, हिल एरिया हो, या फिर लो पॉपुलेशन डेंसिटी हो, ट्राइबल पॉपुलेशन ज़्यादा हो। इसके साथ अगर देखें आप लोकेशन जो है वो लोकेशन अलोंग बॉर्डर्स हो, यानी कि नेबरिंग कंट्री हो। अब मैं आपको बताऊंगा कि Bihar को क्या मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए, क्योंकि इसमें एक कारण बनता है। गाडगिल फार्मूला के अनुसार देखें आप तो गाडगिल फार्मूला कहता है कि हिली एरिया हो, इसके साथ कुछ हिली एरिया से सटा हुआ इलाका हो और लो पॉपुलेशन हो, या फिर एक और है कि इंटरनेशनल बॉर्डर्स जो है सटता हो उसके साथ इलाका हो, इसके साथ देखें इकोनॉमिक और इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो बुरी तरीके से ख़राब हो, और इसके साथ innovation nature of state finance, state का फाइनेंस जो है, जो वित्तीय स्थिति है वो बहुत बेकार हो। यानी कि अगर ये पांच जो है अगर कंडीशन किसी स्टेट के अंदर पाया जाता है तो ये गाडगिल फार्मूला के अनुसार जो है उस राज्य को विशेष राज्य का दर्जा मिलना चाहिए। अब अगर हम Bihar की बात करते हैं तो Bihar जो है वो कहीं वो एक साइड से जो है पहाड़ों से घिरा हुआ है, नेपाल का इलाका ऊपर में, और Bihar के अंदर नेपाल का इलाका यानी कि ये पहला जो है टर्म को Bihar जो है वो कवर करता है। यानी कि एक तो Bihar के पास जो है वो आ, आपका ये इलाका भी हो गया, पहाड़ी इलाका भी हो गया। इसके साथ दूसरा चीज़ पॉपुलेशन की बात करें तो लो डेंसिटी पॉपुलेशन जो है वो कोसी वाले इलाके में लो डेंसिटी पॉपुलेशन है, जहाँ पे हमेशा बाढ़ आता रहता है, एक डिजास्टर का जो एरिया है। इसके साथ अगर देखें आप तो बॉर्डर्स मैंने बताया ये इंटरनेशनल बॉर्डर से भी घिरा हुआ है Bihar, नेपाल है। इसके साथ तीसरा कंडीशन जो है इंफ्रास्ट्रक्चर Bihar में ख़राब है, क्योंकि कई सारे जगह पे इंडस्ट्री का डेवलपमेंट ही नहीं हुआ है, इंडस्ट्री है ही नहीं Bihar में, तो ये जो चीज़ें हैं ये भी फुलफिल करता है Bihar. इसके साथ जो है स्टेट फाइनेंस को भी फुलफिल करता है, क्योंकि आर्थिक रूप से अगर इंडस्ट्री ही नहीं है तो Bihar के अंदर जो है टैक्स कहीं ना कहीं कम आते हैं और कहीं ना कहीं जो है डेवलपमेंट का ऊपर भी जो है इसका जोर पड़ता है। अगर आप देखिए ये पांचों चीज़ जो है वो Bihar के अंदर मौजूद है, तो कहीं ना कहीं जो है इसकी असर पड़ती है। अब केंद्र सरकार जो है बेसिकली जो है वो आर्थिक रूप से सहायता करती है, वित्तीय सहायता करती है किसी भी स्टेट को जब उससे जो है विशेष राज्य का दर्जा जो है मिलता है तो ठीक है। अब आते हैं, बात करते हैं कि विशेष राज्य दर्जा के बेनिफिट क्या क्या हैं। तो सबसे पहला जो बेनिफिट है अगर आप देखें तो सेंटर जो है 90 परसेंट फंड जो देता है। अगर कोई स्कीम चलती है तो उसमें 90 प्रतिशत जो है वो फंड जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट देती है दोस्तों। और अगर आप देखें अगर कोई सेंट्रल स्पॉन्सर स्कीम है तो मान लीजिए कोई केंद्र सरकार की स्कीम आती है और वो सभी राज्यों में लागू होती है, तो जिस राज्य को विशेष राज्य का दर्जा मिला हुआ है उसको 90 परसेंट उस राज्य के अंदर जो खर्च होने वाली जो जो उस स्कीम को चलाने में जो खर्च होने वाली है पैसा, उसका 90 परसेंट सेंटर दे देगी। लेकिन अगर जिसको नहीं मिला हुआ है विशेष राज्य का दर्जा उसको 60 से 75 परसेंट दिया जाता है। तो यहाँ पे एक बहुत बड़ा मार्जिन जो है वो देखने को मिलता है Special State में और एक नॉर्मल स्टेट में। तो ये तो एक तो फायदा हो गया फंड को लेकर। दूसरा चीज अगर देखें आप कि जो पैसा खर्च नहीं होता है, जैसे विशेष राज्य के दर्जा के समय अभी आमतौर पे क्या होता है, नियम क्या कहता है कि जो पैसा वर्ष के अंदर ख़त्म नहीं हुआ है स्टेट के द्वारा, जो फंड स्टेट को मिला है, राज्य को मिला है, वो पैसा अगर ख़त्म नहीं हुआ है तो वो पैसा वापस जो है उस जो है केंद्र सरकार को चला जाता है। लेकिन अगर विशेष राज्य का दर्जा किसी राज्य को मिला हुआ है तो इस कंडीशन में पैसा जो है वो जो जो विशेष जो धनराशि जो बची हुई है, शेष धनराशि, वो वापस नहीं जाता है। तो वो चीज़ जो है अगले फाइनेंशियल ईयर के लिए उस स्टेट के लिए जुड़ जाता है। तो यानी कि अगर आप देखें तो जो वो भी लैप्स नहीं करता है, यानी कि वो पैसा लैप्स नहीं करता है अगर किसी को, जिस स्टेट को अगर Special Status मिला हुआ है। दूसरा चीज़ अगर देखें आप, दूसरे चीज़ में अगर देखें आप तो एक्साइज में, कस्टम ड्यूटी में, इनकम टैक्स में, ये सारी कॉरपोरेट टैक्स में, इन सभी चीज़ों में छूट मिलती है दोस्तों। ये सारे टैक्स जो है केंद्र सरकार लगाती है और केंद्र सरकार की ये सारे टैक्सों के ऊपर जो है छूट मिल जाती है अगर कोई विशेष राज्य का दर्जा है मिला हुआ है किसी स्टेट को तो। तो एक तो ये फायदा है। और 30% जो है सेंट्रल ग्रॉस बजट का वो स्पेशल कैटेगरी पे स्टेट जो है खर्च होता है, यानी कि 30% जो जो ग्रॉस जो सेंटर का ग्रॉस बजट होता है उसका उसको उसका जो खर्चा है स्पेशल कैटेगरी स्टेट पे खर्च किया जाता है 30%। तो सोचिए कितना ज़्यादा जो है वो फायदा है किसी स्टेट का को विशेष राज्य का दर्जा मिलने के बाद। तो जैसा मैंने बताया ये सारी जो चीज़ें जो है वो विशेष राज्य के दर्जा को काफ़ी ज़्यादा फायदा। अब चैलेंजेस को हम समझ लेते हैं कि चैलेंजेस क्या है। तो चैलेंज में अगर आप देखें तो एक तो रिसोर्स एलोकेशन है। कहीं ना कहीं क्या होगा कि अगर किसी एक स्टेट को जब कोई फंड ज़्यादा दिया जाता है और किसी एक स्टेट को फंड कम दिया जाता है तो कहीं ना कहीं जो है दोनों के बीच में इम्बैलेंस पैदा होगा। इम्बैलेंस जो आएगी ना दोनों स्टेट के बीच में, क्योंकि क्योंकि अब सेंट्रल गवर्नमेंट को क्या करना है, सभी 28 स्टेट को फंड देने हैं, किसी स्कीम को अगर चलाना है तो, तो सबको वो इक्वल देने की बात करेगी, वो सभी स्टेट को इक्वल सोचेगी देने के लिए, क्योंकि इक्वल देगी तो सभी लोगों में इक्वलिटी बना रहेगा। लेकिन जिनको Special Status मिल गया है उसको इक्वल तो नहीं मिलेगा, उसको तो उसका तो 90% जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट को स्पॉन्सर करना है। तो ये कहीं ना कहीं जो है रिसोर्स का एलोकेशन के अंदर जो है वो प्रॉब्लम चैलेंज जो है वो खड़ा करता है, क्योंकि इसमें कई सारे पॉलिटिकल जो है चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं। गवर्नमेंट किसका है सेंट्रल में, सेंट्रल जो जो पॉलिटिकल जो पॉलिटिकल थीम है, पॉलिटिकल जो मोटिव है, ये बहुत सारी चीज़ें मायने रखती हैं। इसके साथ अगर दूसरा पॉइंट आप देखें, डिपेंडेंसी ऑन सेंट्रल असिस्टेंस। अब अगर देखें आप तो ये पूरी तरीके से डिपेंडेंसी हो जाता है सेंटर के ऊपर, यानी कि स्टेट जो होते हैं वो पूरी तरीके से सेंटर के ऊपर डिपेंड हो जाते हैं और वो सेंटर के द्वारा जो दिए गए फंड का जो है इस्तेमाल करते हैं। तो इसमें जो है ये भी एक चैलेंज है कहीं ना कहीं, क्योंकि सेंटर के ऊपर जो है वो एक फंड का जो है बहुत बड़ा जो है वो एक भार पड़ता है, क्योंकि कोई अगर स्टेट को अगर स्पेशल मिला तो वहाँ से जो उसको सारे फंड्स जो है वो सेंटर को, यानी सेंटर जो गवर्नमेंट है उसको जो है फंड्स देने होंगे। जब वो फंड्स ज़्यादा से ज़्यादा फंड्स बेयर करने होंगे, स्कीम्स चलाने होंगे, कई सारे इंफ्रास्ट्रक्चर के काम करने होंगे, तो जितने भी ये डेवलपमेंट के काम है जिससे कि सरकार के बजट के ऊपर जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो है भार बढ़ जाता है। ये भी एक कारण है कि सरकार जो है वो अब नहीं देना चाहती है किसी भी स्टेट को Special status. इसके साथ इम्प्लीमेंटेशन का भी चैलेंज है, करप्शन है, पैसे जो है वो करप्शन की वजह से कई जगह फैल जाते हैं, लोगों को नहीं मिल पाते हैं। तो ये भी एक कारण बना कि ये भी एक लोग के सरकार के लिए चैलेंजिंग है कि वो पैसा जो विशेष राज्य के लिए जो लाया गया है वो उस व्यक्ति को मिले जो व्यक्ति जो है उस फंड का, यानी जो व्यक्ति उस फंड का हकदार है, जो जिस व्यक्ति के लिए वो फंड लाया गया है। तो बहुत सारी ऐसी स्कीम्स है जिसके अंदर जो है करप्शन जो है वो एक चैलेंज है गवर्नमेंट के लिए। तो करप्शन चैलेंज है और इसी करप्शन के साथ जो है वो कहीं ना कहीं जो है वो प्रॉब्लम खड़ा होता है एक इस स्कीम को इम्प्लीमेंटेशन करने में, Special Status को प्रोवाइड करने में। तो Bihar के अंदर जो है जो इतनी प्रॉब्लम्स है, इतनी प्रॉब्लम्स के बावजूद भी कहीं ना कहीं जो है डेवलपमेंट के अंदर कमी है और ऐसी कोई भी राज्य है जो जहाँ पे डेवलपमेंट की कमी है और जो गाडगिल फार्मूला के अंदर सारे नियमों का पालन करते हैं, वैसे राज्य को केंद्र सरकार चाहे तो अपना जो है वो विशेष राज्य का दर्जा प्रोवाइड कर सकती है, उसको वो स्टेटस दे सकती है। तो होप सो कि आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा और आपको सारी बातें समझ में आई होंगी कि विशेष राज्य का दर्जा क्या है और Bihar को क्या मिलना चाहिए, नहीं मिलना चाहिए। आप कमेंट करके बताइए, कमेंट में अपनी राय को रखिए और आशा करता हूँ कि ये लेक्चर आपको जो है काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।